अस्सलाम वालेकुम। आज बनाएंगे टेस्टी मसूर गोश्त की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार और इजी रेसिपी है। पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए कुकर में ऑयल ले लेंगे आधा कप। ऑयल के गर्म हो जाने पर दो दालचीनी के टुकड़े, एक चम्मच Shahi zeera, चार पाँच लौंग, चार हरी इलायची और आठ दस काली मिर्चें ऐड कर लेंगे। इसी के साथ दो तेज़ पत्ते भी ऐड करेंगे और इन्हें फ्राई कर लेंगे आधे मिनट के लिए। जैसे ही ये मसाले ऑयल में फ्राई हो जाए, फिर इसमें ऐड कर लेंगे दो बड़ी प्याज को बारीक सा स्लाइस में कट करके पतला सा, और प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज को हल्का गोल्डन रंग में फ्राई करना है हमें। तो यहाँ देखिए हमारी प्याज फ्राई हो चुकी है। इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस इतना ही चाहिए। अब इसमें गोश्त ऐड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर बीफ का यूज़ किया है, आप सेम रेसिपी को mutton में भी बना सकते हो। आधा किलो गोश्त ऐड करके फिर इसमें दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और टेस्ट के हिसाब से पिसी हुई हरी मिर्चें ऐड कर ले। अब गोश्त को फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से हम चलाते हुए गोश्त को फ्राई करेंगे अदरक लहसुन और प्याज के साथ। पाँच से सात मिनट के लिए गोश्त को बहुत अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। ऐसा करने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है गोश्त में और जो रेसिपी हम बना रहे हैं उसमें। तो यहाँ देखिए सात मिनट के लिए मैंने गोश्त को भून लिया था और ऑयल भी जो है वो सरफेस पे आने लगा था, अलग होने लगा था। अब इसमें ऐड कर लेंगे कुछ पाउडर मसाले। दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। इसी के साथ ऐड कर लेंगे एक चम्मच या फिर टेस्ट के हिसाब से मिर्ची पाउडर और एक चम्मच ऐड कर लेंगे कश्मीरी मिर्च पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो इसे स्किप कर सकते हो। अब टमाटर ऐड कर लेंगे। दो बड़े टमाटर को रफली कट करके ऐड करना है। अब सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। अब भुनाई की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो जाए इतना हम इसे चला लेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार ये मसूर गोश्त का सालन बनता है। तो अगर आपने नहीं बनाया है कभी तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ सारी चीज़ें देखिए मिक्स हो गई है। अब मेरे पास यहाँ दो नली थी, ये भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है।
अब गोश्त के गलने के हिसाब का पानी ऐड कर लेंगे। आप जो गोश्त इस्तेमाल कर रहे हो उस हिसाब से पानी ले लीजिए। मैंने यहाँ पौना कप के करीब पानी ऐड कर लिया है। एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे पानी ऐड करने के बाद। अब कुकर का लिड बंद करेंगे और गोश्त के गल जाने तक हमें प्रेशर कुक करना है। पर गोश्त को हमें बस हल्की सी कसर बाकी रहे तब तक गलाना है। पूरा हंड्रेड परसेंट गोश्त को नहीं गलाएंगे अब। तो यहाँ पर मैंने कुकर को खोलकर देखा था। पंद्रह से बीस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लिया था मैंने गोश्त को, एक विसल हाई फ्लेम पर लेने के बाद। अब एक बार अच्छी तरह से इसे चला लेंगे। गोश्त मैंने चेक किया था, जैसा हमें चाहिए वैसा ही गल चुका है। अब इसमें ऐड कर लेंगे धोकर भिगोई हुई ये अक्खे मसूर की दाल, जिसे मैंने आधे घंटे के लिए भिगा लिया था। डेढ़ सौ ग्राम दाल ली है मैंने आधा किलो गोश्त के लिए। अब दाल गलने जितना गर्म पानी इसमें ऐड कर लेंगे। पानी को गर्म करके ही ऐड कीजिएगा इस पॉइंट पर। एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे और कुकर का लिड बंद करके दाल के गल जाने तक हमें बस दो से तीन विसल ले लेना है, जिससे कि दाल हमारी गल जाएगी। तो यहाँ देखिए तीन विसल बाद मैंने कुकर को खोला है और दाल जो है हमारी अच्छी तरह से गल चुकी है। बस अब एक दो मिनट के लिए इसे इसी तरह से चलाते हुए भून लेंगे दाल के साथ सारे गोश्त को। एक चम्मच गरम मसाले का पाउडर ऐड करेंगे और नमक चेक कर लेंगे इस पॉइंट पर। मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा नमक ऐड किया है। और एक टेबलस्पून कसूरी मेथी को रोस्ट और क्रश करके इसमें ऐड कर लेंगे। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब एक मिनट के लिए फिर से इसे चला लेंगे। गरम मसाले और कसूरी मेथी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट के लिए पकाने के बाद फिर इसमें पानी ऐड कर लेंगे। तो ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड कर लीजिएगा। मैंने यहाँ बस पौना ग्लास पानी ऐड किया था। ये जो सालन है ये थोड़ा गाढ़ा ही अच्छा लगता है, तो इसे ज़्यादा पतला नहीं बनाइएगा। देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी रखिएगा। अब इसमें कटा हुआ ताज़ा धनिया ऐड कर लेंगे और कवर करके इसे कुक करेंगे बस पाँच मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पर। उसके बाद इसे सर्व करेंगे। मज़ेदार हमारा मसूर गोश्त का सालन बनकर यहाँ पर देखिए तैयार है। बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा इसे। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ dal gosht बनाने की recipe शेयर कर रही हूँ। बहुत कम चीज़ों से और बहुत ही आसान तरीके से ये dal gosht बनकर तैयार होता है। रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
dal gosht बनाने के लिए आधा कप तुअर की दाल लेंगे, आधा कप मसूर की दाल लेंगे और आधा ही कप हम मूंग की दाल लेंगे। आप चाहे तो थोड़ी चने की दाल भी यहाँ पर डाल सकते हो। अब इन तीनों दालों को मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से इन्हें वॉश कर लेंगे दो तीन पानी से। उसके बाद हम इसे भीगने के लिए रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। और आधे घंटे बाद इसे हम कुकर में डालकर गला लेंगे। बस नमक, हल्दी और पानी डालकर हमें इसे अच्छी तरह से गला लेना है। कुकर में आधे से पौना कप ऑयल गरम कर लेंगे। फिर इसमें दो दालचीनी के टुकड़े, 2 star anise, 10-12 काली मिर्चें, 1 चम्मच Shahi zeera, 3-4 लौंग और 3-4 हरी इलायची, 1-2 बड़ी इलायची और 2-3 तेज़ पत्ते ऐड कर लेंगे और इन्हें आधे मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ऑयल में। उसके बाद इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। 3 मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल पतला सा कट करके ऐड किया था मैंने। अच्छी तरह से प्याज को देखिए हमें फ्राई करना है। बस ये पिंक हो जाए और सॉफ्ट हो जाए जब तक फ्राई करेंगे हम प्याज को। यहाँ हमारी प्याज सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें गोश्त ऐड कर लेंगे। 1 किलो गोश्त है, हड्डी वाला गोश्त लेंगे और अच्छी तरह से गोश्त का भी कलर चेंज हो जाने तक हमें फ्राई कर लेना है। हड्डी वाला गोश्त लेने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है dal gosht में। और देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा फैट यानी कि चर्बी भी डाला है, लिया था शॉप से। तो इस तरह से हम चर्बी और हड्डी वाला गोश्त यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्टी dal gosht बनकर तैयार होता है। गोश्त का कलर चेंज हो जाने तक हमें अभी फ्राई कर लेना है इसे। 5-6 मिनट के लिए मैंने गोश्त को अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है और इसका कलर देखिए चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो 3 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और 1 बड़ा चम्मच हरी मिर्चों का पेस्ट है। नमक ऐड कर लेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। मिर्ची भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिए। अब अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल जाने तक हमें भून लेना है इसे। 4-5 मिनट अच्छे से भूनने के बाद फिर ऐड कर लेंगे 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 2 बड़े चम्मच धनिया पाउडर, 1 बड़ा चम्मच मिर्ची पाउडर और 1 छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर और गरम मसाला पाउडर। इसी के साथ ऐड कर लेंगे 5 मीडियम साइज़ के टमाटर रफली कट करके। और इन सारी चीज़ों को भी बहुत अच्छी तरह से हमें भून लेना है बस 2-3 मिनट के लिए। हम यहाँ पर 1 किलो गोश्त का dal gosht बना रहे हैं तो सारी चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट क्वांटिटी में मैंने आपको बताई है। इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप बनाइए, आपका dal gosht बहुत अच्छा बनेगा। और रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ देखिए मैंने इसे 2-3 मिनट के लिए भूनने के बाद इसमें पानी ऐड कर लिया है। आप गोश्त के हिसाब से पानी ऐड कर लीजिए और कुकर का लिड बंद करके गोश्त के गल जाने तक इसे पका लीजिए। तो यहाँ पर मैंने चेक कर लिया था, गोश्त जो है वो बहुत अच्छी तरह से गल चुका था।
बस दो तीन मिनट के लिए मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर भून लिया है और हमारा मसाला जो है वो बहुत अच्छी तरह से तैयार है। अब एक बड़े बर्तन में ये सारा मसाला हम निकाल लेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही इसे भूनते रहेंगे। एक देखिए मैंने एवरेस्ट का मीट मसाले का छोटा पैकेट इसमें ऐड कर लिया था भूनते वक्त। ये ऐड करने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है dal gosht में। अब इसमें ऐड कर लेंगे दूधिया यानी कि लौकी। तो एक किलो गोश्त है, उसी के साथ मैंने एक किलो ही लौकी भी ली है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर हमें इसे कवर करके पका लेना है। दूधिए के आधे गल जाने तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे, बीच में चलाते भी रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर सात आठ मिनट के लिए मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर पकाया है और जो हमारा दूधिया है, लौकी है, वो आधी गल चुकी है, हाफ कुक हो चुकी है। अब इसमें ऐड कर लेंगे दाल।
दाल को
गल जाने के बाद अच्छी तरह से घोट कर और थोड़ा सा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी हमें गाढ़ी ही रखना है और फिर सारी दाल इसमें ऐड कर लेंगे मसाले में, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसी पॉइंट पे इमली का हमें गूदा ऐड करना है। तो थोड़ी सी इमली को भिगाकर उसका पल्प मैंने ऐड किया था। वीडियो यहाँ पर थोड़ी सी मिस हो गई थी क्लिप। यहाँ देखिए इसमें बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। अब इसे कवर करके दूधिए के यानी कि लौकी के गल जाने तक हमें पका लेना है। तो पाँच छः मिनट पकाने के बाद में यहाँ पर लौकी जो है बहुत अच्छी तरह से गल चुकी थी। अब हमें इसमें तड़का लगाना है। के लिए तीन से चार बड़े चम्मच ऑयल गरम करेंगे।
तड़के
इसमें दस से बारह कड़ी पत्ते और एक छोटा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे और इनके चटक जाने पर मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर कश्मीरी मिर्च पाउडर ले रही हूँ, इससे बहुत अच्छा कलर आता है हमारे dal gosht में। तो देखिए बस मिर्ची पाउडर ऐड करके हमें फ्लेम ऑफ कर लेना है और फिर ये सारा तड़का इस तरह से देखिए हमें दाल पर डाल देना है और कवर करके इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें धनिया पत्ती और पुदीने के पत्ते ऐड कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब बनता है ये dal gosht. Recipe अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
हम बनाएंगे चिकन का dal gosht. बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार चिकन का dal gosht बनता है। चिकन और दाल का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होता है। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा अगर पसंद आए तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दाल ले लेंगे। तो आधा कप तुअर की दाल ली है मैंने, आधा cup masoor dal और आधा ही कप मैंने मूंग की दाल ली है। इनमें से अगर कोई दाल आप नहीं खाते या नहीं डालना चाहते तो आप स्किप कर सकते हो। अब इन सारी दालों को हम धो लेंगे मिक्स करके और इसे आधे घंटे के लिए इसी तरह से भिगा हुआ छोड़ देंगे। आधे घंटे बाद प्रेशर कुकर में दाल को ट्रांसफ़र कर लेंगे और जितना नॉर्मली दाल गलाने के लिए पानी लगता है उतना पानी इसमें ऐड कर लेंगे।
टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे और पाव चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। एक टीस्पून यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे और इसी के साथ एक बड़ा चम्मच तेल ऐड कर लेंगे और फिर कुकर का लिड बंद करके इसे हम प्रेशर कुक कर लेंगे। अच्छी तरह से दाल को गला लेंगे। फिर जिस बर्तन में dal gosht बनाना हो उसमें पौना कप के करीब ऑयल गरम करेंगे और उसमें ऐड कर लेंगे कुछ काली मिर्चें, दो दालचीनी के टुकड़े, दो काली बड़ी इलायची, दो स्टार फूल, तीन से चार हरी इलायची, तीन से चार लौंग और एक चम्मच Shahi zeera. इसी के साथ दो तेज़ पत्ते ऐड कर लेंगे। कुछ सेकंड्स के लिए मसालों को फ्राई कर लेंगे ऑयल में। फिर ऐड कर लेंगे तीन मीडियम साइज़ की स्लाइसेस में कट की हुई प्याज और प्याज को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ प्याज को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा ये गोल्डन हो जाए उतना फ्राई करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं आप हमारी प्याज फ्राई हो चुकी है। अब इसमें ऐड कर लेंगे चिकन। पौना किलो चिकन लिया है मैंने। चिकन ऐड कर लेंगे अच्छी तरह से वॉश करके। फिर इसके साथ ऐड कर लेंगे तीन बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच हरी मिर्चें पिसी हुई। आप चाहे तो मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। अच्छी तरह से भून लेंगे अदरक लहसुन को और चिकन को। पाँच से छः मिनट के लिए बहुत अच्छे से भूनेंगे, जिससे कि चिकन का कलर चेंज हो जाए और अदरक लहसुन की जो स्मेल है वो भी चली जाएगी। तो यहाँ देखिए बहुत अच्छी तरह से मैंने छः सात मिनट के लिए भून लिया है। अब टमाटर ऐड कर लेंगे। तो चार मीडियम साइज़ के टमाटरों को इस तरह से स्लाइस में कट करके ऐड कर लिया है। अब दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। एक मैगी का क्यूब इसमें ऐड करेंगे। अगर आपके पास है तो ज़रूर इसमें ऐड कीजिएगा और अगर नहीं है तो इसे स्किप कर दीजिए। अच्छा टेस्ट आता है मैगी क्यूब इस तरह से चिकन की चीज़ों में ऐड करेंगे तो हम। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। टमाटर और मसाले अच्छे से चिकन के साथ मिक्स हो जाए। दो तीन मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे, भून लेंगे। फिर कवर करके मीडियम लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे आठ से दस मिनट के लिए, जिससे कि टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे और चिकन भी हमारी आधी कुक हो जाएंगी। तो यहाँ देखिए अच्छी तरह से मैंने इसे दस मिनट के लिए पका लिया था। बीच में एक दो बार इसे चलाना भी है। तो हमारे टमाटर जो है वो भी सॉफ्ट हो गए हैं और चिकन भी हमारी फिफ्टी परसेंट तक गल चुकी है। इसी पॉइंट पर अब हम इसमें ऐड कर लेंगे लौकी। पौना किलो लौकी है, इस तरह से मीडियम पीसेस करके मैंने इसमें ऐड कर ली है। लौकी ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
सारे मसाले लौकी में भी अच्छे से मिक्स हो जाए तो एक बार अच्छे से चला लेंगे और फिर कवर करके मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे आठ दस मिनट के लिए वापस से। तो यहाँ देखिए हमारी जो लौकी है ये भी आधी गल चुकी है और चिकन भी ऑलमोस्ट हमारा एटी परसेंट तक कुक हो गया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे एक टेबलस्पून कसूरी मेथी और कुछ ताज़े पुदीने के और धनिए के पत्ते इसमें ऐड कर लेंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है धनिया, पुदीना और कसूरी मेथी का। अब बस दो मिनट के लिए सारी चीज़ों को भून लेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बनता है चिकन का dal gosht. अगर आपने कभी नहीं ट्राई किया है तो ज़रूर इसे मेरी तरीके से एक बार ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि कैसी बनी थी आपकी रेसिपी। अब इसमें दाल जो हमने गला के रखी थी वो ऐड कर लेंगे। दाल को अच्छी तरह से घोट के मैश करके और मैंने इसमें डेढ़ गिलास पानी ऐड कर लिया था, फिर इसमें ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे दाल को सारी चीज़ों के साथ। और फिर जब ये पकने लग जाए, इसमें अच्छा सा एक उबाल आने लगे, तब हम इसे कवर करके कुक करेंगे। बस लौकी जो हमारी थोड़ी सी बची है वो गल जाए तब तक इसे कवर करके कुक कर लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर मैंने खोलकर चेक किया था और चिकन हमारा अच्छी तरह से गल चुका था और लौकी जो है वो भी अच्छे से गल चुकी है, यहाँ पर देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसमें इमली का पल्प ऐड करना है हमें। तो थोड़ी सी इमली को मैंने भिगा लिया था और उसका गूदा निकाल कर देखिए इस तरह से ऐड कर लेंगे। आपको जितना भी पसंद हो खट्टा उस हिसाब से आप इमली इसमें ऐड कर लीजिए। अब लो फ्लेम पर इसे इसी तरह से छोड़ देंगे और इसके तड़के की तैयारी करेंगे। तो एक छोटे से बर्तन में यहाँ पर मैंने तड़के के लिए ऑयल लिया है। दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल गरम करेंगे। ऑयल के गरम हो जाने पर इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। बिल्कुल छोटी सी एक प्याज कट करके ऐड करेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। यहाँ देखिए प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। इसमें ऐड कर लेंगे कुछ करी पत्ते और तीन से चार सूखी लाल मिर्चें। बस कुछ सेकंड्स के लिए इन्हें भी फ्राई करेंगे और फिर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फिर ऐड कर लेंगे इसमें एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। गैस की फ्लेम को ऑफ करने के बाद ही हमें ये ऐड करना है, नहीं तो ये जल जाएगा। अब ये सारा तड़का हम उठाकर दालचे में इस तरह से देखिए ऐड कर लेंगे और दालचे के गैस का जो फ्लेम है उसे ऑफ कर देंगे। इसमें ताज़े पुदीने के पत्ते और धनिया ऐड कर लेंगे कटा हुआ। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है धनिया और पुदीना का, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब इसे कवर करके 10 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। तो रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.